दोस्तों, भारत में कृषि के साथ साथ पशुपालन एक मुख्य व्यवसाय है और साथ ही भारत दुनिया का सबसे बड़ा दूध उत्पादक देश है। लेकिन अन्य देशों की तुलना में हमारे देश के प्रति पशु के दूध की उत्पादकता बहुत कम है। वैसे दोस्तों, उन्नत तकनीकों का ज्ञान न होने के कारण हम पशुओं से अधिक दूध का उत्पादन नहीं कर पाते और कभी कभी तो गाय भैंस की दूध उतरने में भी काफी समस्या हो जाती है। तो आइए चलिए इस वीडियो में जानते हैं किन कारणों के कारण गाय अथवा भैंस दूध नहीं दे पाती और साथ ही इसका समाधान क्या है। और इस वीडियो में गाय के दूध को घरेलू उपाय से बढ़ाने की तकनीक भी जानिए, जिससे किसान भाई अधिक से अधिक दूध का उत्पादन कर पाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे लाल कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि गाय किन कारणों के कारण दूध नहीं दे पाती। तो दोस्तों, पशुओं का दूध नहीं उतरने का समस्या सबसे अधिक तुरंत ब्याई पशुओं में देखा जाता है और यह समस्या पशुओं में ऑक्सीटोसिन की कमी से होती है और साथ ही कभी कभी थन की बालियों में संक्रमण या रक्त का प्रभाव ठीक प्रकार से नहीं होने के कारण भी पशुओं का दूध कई बार नहीं उतरता है। पहली बार बयाई पशु का अयन का विकास सही तरीके से ना होने के कारण भी ये समस्या आती है और साथ ही पशुओं को अगर उचित आहार ना मिले तो भी वो दूध नहीं दे पाती। तो दोस्तों, चलिए अब जानते हैं गाय और भैंसों के दूध बढ़ाने के घरेलू उपाय। तो दोस्तों, दुधारू पशुओं का दूध बढ़ाने के लिए उनके आहार में गेहूं, मक्का, जौ, चना दाल का छिलका, सरसों, बिलोनी की रखी जरूर देना चाहिए और साथ ही हल्दी, सतावर, सौंठ और सफेद मसूली देने से पशु अधिक दूध देती है। और चाहे तो आप चारे के साथ साथ आहार में मिनरल कैल्शियम दें। और एक बात तो जरूर है कि पशु और पशुशाले को दोनों को अच्छे से साफ सफाई करके रखना है और सबसे बेहतरीन रहेगा अगर आप उन्हें ताजे पानी से नहलाएं और उन्हें ताजा पानी दे पीने के लिए। और साथ ही अनाज और दाने को चार पाँच घंटे भिगोकर पशु के चारे में अच्छी तरह मिला ले। और तो भी अगर मिनरल की पुष्टि की बात करें तो उसके लिए आप प्रो पाउडर या मिल्क बूस्टर या मिल्किन दे सकते हैं। और दोस्तों, हरा चारा, नेपियन घास, अल्फा, बरसीम, लोबिया, मक्का नियमित रूप से देते रहें। और साथ ही पशुओं को प्रतिदिन लगभग 20 किलो हरा चारा, 4-5 किलोग्राम सूखा चारा और 2-3 किलो दाना दें। और साथ ही पशुओं को भरपूर मात्रा में ताज़ा पानी दें। अच्छे दूध के उत्पादन और फैट के लिए उच्च गुणवत्ता वाले आहार जैसे कैल्शियम, मिनरल मिक्सचर, नमक, प्रोटीन, वसा, विटामिन, कार्बोहाइड्रेट उचित मात्रा में दें। वैसे दोस्तों, इन घरेलू उपायों के अलावा पशुपालकों को दुधारू पशु या भैंस का रखवाली और देखभाल पर भी उचित ध्यान देना चाहिए। इन पशुओं को अधिक प्यार और उन पर हाथ फैलाने से भी दूध का उत्पादन बढ़ने में मदद होता है। तो दोस्तों, ये थे गाय भैंस के दूध बढ़ाने के घरेलू उपाय। यदि आप ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करना मत भूलिएगा।